नमस्कार दोस्तों, आपके अपने channel R K news update पर आपका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे हरियाणा CET exam के बारे में। हरियाणा CET exam से संबंधित सभी जो डाउट हैं वो क्लियर किए जाएंगे। और आपको पता है कि हरियाणा के अंदर जो आगे जो भर्ती होंगी ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियां जो हरियाणा CET exam के द्वारा ही की जाएंगी। और जो अनुबंध और डीसी रेट की जो भर्तियां हैं वो हरियाणा कौशल रोजगार निगम पोर्टल के द्वारा की जाएंगी। उसकी जानकारी आपको आई बटन की वीडियो में मिल जाएगी, वहां से आप स्पेशल प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। दोस्तों तो बात करते हैं हरियाणा CET exam क्या है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ये कब होगा। तो हरियाणा CET exam के बारे में जो खदरी जी हैं उनका बयान था कि ये एग्ज़ाम फरवरी में लिया जाएगा। हालांकि इसका पक्का नहीं कह सकते कि ये फरवरी में हो जाएगा, संभावनाएं नहीं है कि फरवरी में हो जाएगा, लेकिन उनका बयान था कि ये फरवरी में हो जाएगा। और बात कर लेते हैं कि अप्लाई कब तक करें इसको। तो इसके लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, ऑनलाइन पोर्टल है जो CET का, वन टाइम रजिस्ट्रेशन की साइट पर जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई अभी भी कर सकते हैं आप, पोर्टल खुला है इसके लिए तो। और लास्ट डेट भी अभी इसकी नहीं है, क्योंकि आप किसी टाइम भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट का कोई मैटर नहीं रखा गया है, इसको किसी टाइम भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि योग्यता क्या है। मिनिमम दसवीं पास होनी चाहिए, आप आप अप्लाई कर सकते हैं, दसवीं पास से ही आप अप्लाई कर सकते हैं इसको। बारहवीं बी ए जो आपकी एडिशनल क्वालिफिकेशन है, चाहे I T I की हो, आपने पॉलिटेक्निकल का डिप्लोमा किया हो, वो सभी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन रहेंगी, आप उसके अंदर अपनी जो क्वालिफिकेशन है वो भी सबमिट करवाएं। उसके बाद फीस की बात करें तो फीस की अगर बात करें तो फीस जो है जर्नल के लिए पाँच सौ रुपये रहेगी और अदर्स कैटेगरी के लिए जो है वो रहेगी दो सौ पचास रुपये दोस्तों। उसके बाद बात कर लेते हैं फैमिली आईडी के बारे में, सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा। अगर आपके पास फैमिली आईडी है तो आप फैमिली आईडी से रजिस्ट्रेशन करें, आपकी फ़ीस दो सौ पचास रुपये और पाँच सौ रहेगी, जर्नल के लिए पाँच सौ और अदर कैटेगरी के लिए दो सौ पचास। लेकिन अगर आप फैमिली आईडी से रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो फीस आपकी डबल कर दी जाएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना कि फैमिली आईडी से ही आप रजिस्ट्रेशन करें, नहीं तो फैमिली आईडी के बगैर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो फीस आपकी डबल हो जाएगी। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि क्या अदर स्टेट के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि फॉर्म एडिट कर सकते हैं क्या, कि किसी ने पहले ही CET exam को अप्लाई कर दिया तो क्या वो एडिट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आपने पहले कोई क्वालिफिकेशन नहीं की थी लेकिन आपकी क्वालिफिकेशन अब पूरी हो गई है तो आप उसको अपडेट कर सकते हैं, उसके अंदर लॉगिन करके आप इसको एडिट कर सकते हैं बिल्कुल। उसके बाद बात करते हैं कि ग्रुप डी की नौकरी हमें कैसे मिलेगी और ग्रुप सी की नौकरी हमें कैसे मिलेगी। तो ग्रुप सी की बात, ग्रुप डी की बात करें तो जो CET exam हरियाणा सरकार के द्वारा जो लिया जाएगा उसके जो टॉप स्कोरर होंगे, मान के चलो कि जो पाँच सौ कैंडिडेट हैं वो टॉप स्कोरर हैं और पाँच सौ ही पोस्टें आती हैं, तो उन पाँच सौ कैंडिडेटों को ऊपर वाले जो टॉप स्कोरर होंगे उनको ऊपर वाले को उठा के सीधा ग्रुप डी की नौकरी दे दी जाएगी। तो ये रहेगा CET के अंदर ग्रुप डी में नौकरी कैसे दी जाएगी। उसके बाद ग्रुप सी में नौकरी कैसे मिलेगी। अगर पाँच सौ पोस्टें आती हैं तो ग्रुप सी की नौकरी के लिए पाँच सौ पोस्टें जब आई हैं उसका तीन टाइम मतलब थ्री टाइम्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ कैंडिडेट को उठाया जाएगा टॉपर, CET के जो टॉपर हैं उन CET के टॉपर्स को पंद्रह सौ कैंडिडेटों को उठाया जाएगा और उनका जो है एक एग्जाम और लिया जाएगा, स्क्रीनिंग एग्जाम और लिया जाएगा और उनकी उसके बाद ही जो है सिलेक्शन प्रोसेस आगे बढ़ेगी। उसी जो स्क्रीनिंग के बेस पे है जो सिलेक्शन किया जाएगा पाँच सौ पोस्टों पे। तो ये जानकारी रहेगी दोस्तों CET के बारे में। अभी भी आपका कोई क्वेश्चन रहता है कमेंट कर सकते हैं आप, बिल्कुल आपके कमेंट का जवाब दे दिया जाएगा। जानकारी अच्छी लगी हुई आपको, जानकारी को शेयर कर लें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब और हरियाणा कौशल रोजगार निगम से जुड़ी जानकारी भी आपको आई बटन पर मिल जाएगी। Thank you दोस्तों।